फिर बता रहा हूं, आप समझने की कोशिश कीजिए, आप लोग बहुत समझदार हैं। ये अंग्रेजी के वर्ड आपको घुमा देते हैं। स्टेनोसिस का मतलब क्या होता है? स्टेनोसिस जब हम बोल रहे हैं, स्टेनोसिस का मतलब क्या होता है? हार्ड हो गया ना। आप अपने अपने बुद्धि से समझिए, स्टेनोसिस का मतलब हार्ड हो गया। तो एक काम करें, जरा एक्सपेरिमेंट किया करो आप लोग सब, एक्सपेरिमेंट किया करो, उससे आपको समझ आएगा और अच्छा समझ आएगा। एक पेड़ के पास, एक पेड़ पे जाएं और एक टहनी तोड़ दें, हरी भरी उसका एक स्टेम है ना, उसकी टहनी तोड़ दें और उसको धूप में छोड़ दें। टहनी ना लचीली होती है, उसको धूप में छोड़ दें, एक हफ्ते के बाद देखेंगे हार्ड हो गया, स्टेनोसिस हो गया। अब मुझे बताइए क्यों हो गया हार्ड, क्यों हो गया? कोई कारण हार्ड होने का? हार्ड क्यों हो गया वो? उसमें से पानी निकल गया? पानी निकला कि नहीं निकला? आपने कैमरा भी बंद रखा, मैं आपके फेस का एक्सप्रेशन भी नहीं देख पा रहा। ये कैमरा तो खोलो करो, पता तो चले आप कुछ सोच रहे हैं कि आप <laughs> वो टहनी हार्ड क्यों हो गई? पानी निकल गया ना, पानी निकला तो हार्ड हो गया। तो कोई भी कहीं भी स्टेनोसिस होगा, हार्डनिंग होगा तो क्यों होगा? वहां पे जल तत्व की कमी आ जाएगी, पानी की कमी आ जाएगी, तो हार्ड हो जाएगा। तो एक चीज आप देखिए, हमारे आसपास में फ्रेश वाटर सोर्स कहां पे है? कहीं ताल, तालाब, सरोवर, नदी आपने देखा आसपास में? पानी देखा? पानी तो खत्म। आपके आसपास में है तालाब, फ्रेश वाटर बॉडी कोई है क्या? जमीन के नीचे पानी है? जमीन के नीचे पानी है? कितनी दूर चला गया पानी? From five fifty feet to five thousand feet, ठीक है ना? तो पानी ही कम हो गया आपके आसपास में। पहली चीज, ऐसा काम हमने किया कि अपने आसपास में जो जीवन का सोर्स है उसी को खत्म कर दिया। यही होता है फिरंगी मॉडल ऑफ एजुकेशन और साइंस, कि एनवायरमेंट को खत्म कर दो, इंसान को खत्म कर दो, क्योंकि सबसे कम बुद्धि की प्रजाति है वो, सबसे कम बुद्धि की प्रजाति है फिरंगी। अब हम उसी के मॉडल में पढ़े लिखे हैं, हम समझ ही नहीं पा रहे। तो आसपास आपने पानी खत्म कर दिया, अब बॉडी में वाटर होल्डिंग कैपेसिटी हमने कम कर दी। क्यों ऐसा क्यों? हमारे शरीर का पानी का रोकने का जो शक्ति है वो हमने कम कर दिया। कैसे कम कर दिया? आप एक काम करें, आप एक काम करें, आज शरीर के अंदर कोई भी उल जुलूल चीज अगर आप डालते हैं तो एक चीज आप ऑब्जर्व करेंगे कि आपको फ्रीक्वेंट यूरिनेशन होगा। क्या होगा? बार बार यूरिन जाने की जरूरत पड़ेगी।
अच्छा, आपको दवाई भी ऐसे दे रहे हैं, आपके शरीर का पानी निचोड़ने की दवाई दे रहे हैं। जिनको भी ब्लड प्रेशर है वो क्या क्या खाते हैं? Angiotensin converting enzyme inhibitor, ACE inhibitor खाते हैं, लोसार्टन पोटेशियम, टेलमिसार्टन पोटेशियम, ऐसी कोई चीज खाते हैं, ठीक है, डायूरेटिक खाते हैं। उससे क्या होता है, आपके शरीर में ब्लड का पानी जो है किडनी से निकलवा, जबरदस्ती निकलवा दिया जाता है, तो आपका शरीर सूख रहा है। आप एक काम करें, एंटीबायोटिक खाएं पांच दिन, आप देखेंगे आपके शरीर में ड्राइनेस हो जाएगा, डिहाइड्रेशन हो जाएगा। तो आप जो भी केमिकल डालते हैं शरीर के अंदर, प्रोसेस फूड डालते हैं, उससे आपके शरीर में डिहाइड्रेशन होता है, क्योंकि शरीर पानी में उस जहर को घोल के, वो जहर समझता है शरीर, घोल के बाहर फेंकने की कोशिश करता है। अगर आपका मेटाबॉलिज्म ठीक नहीं होगा तो गलत शुगर बनेगा, ठीक शुगर नहीं बनेगा, ग्लूकोज नहीं बनेगा। तो उस ग्लूकोज को शरीर क्या करेगा, प्यास लगाएगा, फ्रीक्वेंट यूरिनेशन करके भगा देगा, बाहर निकाल देगा अपने को बचाने के लिए। आप क्या करोगे, मेटफॉर्मिन, हाँ, रोजिग्लिटाजोन, पायोग्लिटाजोन, अकारबोज, ग्लिबेनक्लामाइड, ग्लाइक्लाजाइड, ऐसा कुछ खा लोगे और उस गंदे शुगर को अपने ऑर्गन में डाल दोगे तो आपके ऑर्गन खराब हो जाएंगे। बोलोगे देखो डायबिटीज से ऑर्गन खराब हुआ, डायबिटीज से कोई ऑर्गन खराब नहीं होता, आपकी दवाई से खराब होता, क्योंकि आपने वो गंदा शुगर अपने ऑर्गन में घुसा दिया, बाहर निकाल देता शरीर, वो नहीं निकालने दिया, क्योंकि आपको फ्रीक्वेंट यूरिनेशन हो रही है, आपको वो भी बंद करना है, आपको प्यास लग रही है वो भी बंद करना है। मुझे बहुत ज्यादा प्यास लगती है, ये सही बात नहीं है। मुझे ज्यादा यूरिन होता है, सही बात नहीं है। तो कुछ भी शरीर करता है तो सही बात नहीं है। तो आप शरीर में जब भी दवाई डालते हो किसी किसी तरीके की भी, तो आपके शरीर का वाटर एलिमेंट कम हो जाता है और इससे हार्ट पे लोड पड़ता है। जब भी पानी कम होगा, ब्लड प्रेशर की दवाई खाओगे इस तरीके की जैसा मैंने बताया, तो आपके हार्ट जो है वो उस पर लोड आ जाएगा और हार्ट अटैक होगा। तो heart attack number one cause of death बन गया दुनिया में। क्यों बन गया है? सौ साल पहले तो नहीं था, हार्ट अटैक होता नहीं था, नेचुरल हार्ट डिजीज नहीं होता था। अभी क्यों heart attack number one cause of death बन गया? क्योंकि आप दवाई खा रहे हो, क्योंकि आप पानी कम कर रहे हो शरीर का। और क्या क्या चीजें होंगी? हार्ट अटैक नंबर वन चीज है जो कि हार्ट पे लोड पड़ेगा, हार्ट खराब होगा, ये पानी कम होगा तो ये होगा ही। दूसरी चीज क्या होगी? स्टेनोसिस होगा ना, पानी कम हो गया, सूखेगा, मसल सूखेंगे, जॉइंट पे जब सूखने का असर होगा तो कहेंगे आइटिस, घिसावट आएगी तो इंफ्लेमेशन हो जाएगा, कहेंगे आर्थराइटिस हो गया। जब भी शरीर सूखेगा आपका इम्यून रिस्पॉन्स जो डिविएट हो जाएगा, खराब हो जाएगा, इसको ऑटो इम्यून डिसऑर्डर बोल देंगे। तो आप अपने शरीर को सुखा के बीमारी क्रिएट कर रहे हो, फिर कर रहे हो देखो ये बीमारी हो गई। स्टेनोसिस क्यों हो रहा है? क्योंकि आपका वाटर होल्डिंग कैपेसिटी कम है। वाटर होल्डिंग कैपेसिटी कैसे बनेगा?
होल्ड करना है, कुंभक है ना? होल्ड करने का मतलब रोकने का मतलब कुंभक होता है। तो जब ये रोकने की कैपेसिटी आप बढ़ाओगे तभी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ेगी, तभी मेटाबॉलिज्म ठीक होगा, तभी इम्यून रिस्पॉन्स ठीक होगा, तो स्टेनोसिस ठीक होगा। एक चीज आप देखेंगे, मैं आप लोगों को फिर से बोल रहा हूं, आप एक्सपेरिमेंट करो, आप लोग बहुत बुद्धिमान लोग, आप मानने को तैयार नहीं हो कि आप बुद्धिमान हो, वो अलग बात है, क्योंकि आप हर चीज के लिए गूगल देखते हो। मुझे भूख लगी है कि नहीं लगी, गूगल बताओ मुझे जरा। आजकल तो ये भी होने लग गया कि लोग जानते ही नहीं कि मुझे क्या चाहिए, मुझे अच्छा लग रहा है कि खराब लग रहा है। वो कहते हैं मुझे क्या खाना है, अरे आपका शरीर बोलता है ना मुझे ये टेस्ट खाना है, मुझे चटपटा खाने का मन कर रहा है, मीठा खाने का मन कर रहा है, तीखा खाने का मन कर रहा है, मगर वो भी नहीं आप मानते अपने शरीर की बात। वो भी आप गूगल सर्च कर रहे हो कि क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए। जो भी आपका शरीर बोलता है उसके लिए गूगल सर्च कर रहे हो। कम से कम इतना गिरना नहीं चाहिए इंसानियत को, बुद्धि से इतना नहीं गिरना चाहिए। हाँ, आपका शरीर जो बता रहा है वो सही बता रहा है। सबसे बढ़िया डायग्नोस्टिक इक्विपमेंट आपका बॉडी है। तो स्टेनोसिस कैसे ठीक करेंगे? आप थोड़ा एक्सपेरिमेंट करो। क्या एक्सपेरिमेंट करो? आप थोड़ी थोड़ी देर जितना आपकी कैपेसिटी हो सांस रोकना शुरू करो, 10 मिनट के लिए रोको, और ऐसा आप 3-4 दिन करिए, उसके बाद चेक कीजिए। ये जो आपके कोहनी है ना, यहाँ पे हार्ड होता है ना, हार्ड टिश्यू होते हैं, कोहनी पे हार्ड टिश्यू होते हैं, कई लोगों के कंधे पे हार्ड टिश्यू आ जाते हैं, बॉडी में किसी जगह पे हार्ड टिश्यू है। आप कुंभक करना शुरू कीजिए, देखिए वो हार्ड टिश्यू एकदम से सॉफ्ट होना शुरू हो जाएगा। क्या बता रहा हूं कि सबका, सबका ये एक एक्सपीरियंस है, जो भी कुंभक कर रहा है। जॉइंट्स जिनके भी फ्लेक्सिबल नहीं है उनके जॉइंट फ्लेक्सिबल हो जाएंगे। You can do this experiment. ये तो आप 15 मिनट में आपको पता चल जाएगा। 15 मिनट आप सांस रोको अपनी कैपेसिटी के हिसाब से, सांस रोक के छोड़ो, सांस रोक के छोड़ो, उसके बाद आप बेंड करने की कोशिश करें। देखिए पहले जितना बेंड कर रहे थे उससे ज्यादा बेंड करना शुरू बेंड कर पाएंगे, यानी कि आपकी फ्लेक्सिबिलिटी जॉइंट की बढ़ गई, फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ गई, मसल की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ जाएगी, स्किन का टोनालिटी, टोन ठीक हो जाएगा, एंटी एजिंग भी होता है, जो भी कुंभक करेगा उसे एंटी एजिंग होगा। मगर 80 साल का इंसान 16 साल के बनने की कोशिश ना करे, ये ना सोच में बहुत गलत चीज आ जाती है, है ना। एजिंग सुंदर होना चाहिए, मगर ये कोशिश नहीं कर रहे कि मुझे वही काम करने हैं जो मैं 16-20 साल के एज में करता था, ये करती थी। ये गलत सोच है, आपने जिया नहीं ठीक से जीवन, है ना। मगर एंटी एजिंग होगी, पक्की बात है, 100% एंटी एजिंग होगी। आपके स्किन पे दिखेगा एंटी एजिंग, है ना, स्किन पे आपका एंटी एजिंग दिखेगा। मैं पसा, मैं 50 साल का हूं, ठीक है ना। तो एक प्रूफ के साथ में देखिए कि आपका एंटी एजिंग भी होगा, स्किन में जहां पर भी हार्ड पार्ट्स हैं आपके बॉडी में वो सब सॉफ्ट हो जाएंगे। बटक्स पे हार्ड होता है ना, आप कुंभक करेंगे देखेंगे सॉफ्ट हो गया।
कोई भी आपके स्टेनोसिस या फिर कहीं पर भी हार्डनिंग हो रहा है, जॉइंट स्टिफनेस है कहीं पर भी, वो एकदम से ठीक होता है। ये तो आप खुद करके देख सकते हैं। बट बात यह कि ये केवल मुझे, मैंने आपको समझाने के लिए बताया। आपके शरीर में सभी ऑर्गन्स एक साथ मिलकर काम करते हैं। हार्ट अलग काम नहीं करता, मसल्स अलग काम नहीं करते, लिवर अलग काम नहीं करता। तो लिवर हार्ट के साथ में काम करेगा, हार्ट मसल के साथ में काम करेगा, मसल किडनी के साथ में काम करेंगे, किडनी लंग के साथ में, सब एक साथ काम करते हैं। इसलिए आपके शरीर को अलग-अलग ऑर्गन की ट्रीटमेंट की जरूरत नहीं होती है, क्योंकि उससे कोई ठीक नहीं होता। एक एग्जाम्पल आपको प्रूफ दे रहा हूं कि आपका किडनी खराब हुआ तो क्या बोलेंगे डॉक्टर, किडनी ट्रांसप्लांट करा लो। लिवर खराब हुआ तो क्या बोलेंगे, लिवर ट्रांसप्लांट करा लो। हार्ट खराब हुआ तो क्या बोलेंगे, हार्ट ट्रांसप्लांट करा लो। घुटने खराब होंगे तो क्या बोलेंगे, घुटने बदलवा लो। यानी ठीक तो कुछ करते ही नहीं, कुछ भी ठीक नहीं करते तभी तो बदलवाने की बात चल रही है। तो आप ट्रीटमेंट ही नहीं कर रहे हैं, ट्रीटमेंट ही नहीं कर रहे हैं अपना, दवाई कोई ट्रीटमेंट होती ही नहीं है। एंड केवल हम अगर इन इन्फेक्शन को छोड़ दें, हटा दें, तो दवाई कोई ट्रीटमेंट होती नहीं है। मुझे एक बात बताइए, इन्फेक्शन को हटा देते हैं, दर्द की दवाई हटा दीजिए, कोई भी दवाई काम करती है उसके अलावा? कोई भी दवाई काम नहीं करती। तो ये क्या सोच रहे हैं आप, किस तरीके का ट्रीटमेंट ले रहे हैं? ट्रीटमेंट तो ले ही नहीं रहे, मैनेजमेंट कर रहे हैं। हम कह रहे हैं ठीक है, बहुत सिचुएशन खराब होगी, मैनेजमेंट कर लो, पर ट्रीटमेंट तो करो साथ में, उसी से तो ठीक होंगे।